Hey guys, welcome back to Harsh Crypto India YouTube channel. Hope you all guys are doing well. So guys, अभी भी मॉर्निंग में हमारे सामने सारे पायनियर्स के लिए यहाँ पर गुड News आ रही है, जो कि इस वीडियो के माध्यम से आपको क्लियर हो जाएगा क्या ये गुड News है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ is that कि यहाँ पर ये जो गुड News है पाई की वैल्यू को इंक्रीज़ करने में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है, क्योंकि बहुत सारे मेंबर्स यहाँ पर कमेंट सेक्शन में पूछते हैं कब इसकी वैल्यू मिलेगी, कब विड्रॉल मिलेगा, कैसे इसकी वैल्यू बढ़ेगी, क्योंकि अभी के टाइम पे तो ये सारे कॉइन्स हम लोग माइन करके अपने फ़ोन के थ्रू कलेक्ट कर सकते हैं। और बहुत सारे दोस्तों ने इसको अपने Mainnet वॉलेट के अंदर भी यहाँ पर माइग्रेट कर लिया है सक्सेसफुली अपने सारे step by step process को फॉलो करके। So same as it is आप लोग भी यहाँ पर रिसेंट वीडियोस को फॉलो करके, अपडेट्स को फॉलो करके आपके सारे प्रोसेस को कंप्लीट करके अपने विड्रॉल करने के लिए पाई कॉइन्स को रेडी रख सकते हैं। सो इसके आगे के सारे लाइव प्रोसेस जैसे जैसे और भी ऑफिशियल अपडेट्स आते जाएंगे, एक्सटर्नल एक्सचेंजेस के साथ कनेक्टिविटी मिलती जाएगी, वैसे सारी लाइव प्रोसेस आपको इसी एक Harsh Crypto India YouTube channel पे up to date regularly basis पे ऑफिशियल कंटेंट के साथ मिलती रहेगी, जो कि आपके पाई कॉइन्स को सिक्योर करने में भी आपकी हेल्प होती रहेगी। तो चैनल पे अगर आप पहली बार जुड़े रहेंगे यार तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आपकी तरफ पहुंच जाना चाहिए और सबसे पहले ही स्लॉट में आपकी भी प्रोसेस कंप्लीट होकर विड्रॉल तक कंप्लीटली आप लोग पहुंच जाने चाहिए। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों गुड News क्या है, CRVN कैपिटल की तरफ से ये गुड News है। आप लोग देख सकते हैं आपके स्क्रीन के ऊपर, जैसे कि इन्होंने इनके ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर कहा है, blockchain incubation is our mission. Blockchains को कनेक्ट करना, इंटीग्रेट करना और सक्सेसफुली इनको इन्वेंट करना, ये इनका एक मिशन है। और जो आर्टिकल यहाँ पर पोस्ट किया गया है अब से कुछ समय पर, CRVN Capital to accelerate Pi Bridge in the journey taking Pi network users to the new era. तो दोस्तों यहाँ पर दो ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं CRVN कैपिटल एक हो गया और एक हो गया पाई ब्रिज। तो CRVN कैपिटल के बारे में आपको पता चल गया, ये ब्लॉकचेन्स को इंटीग्रेट करने का काम करता है। और आपको ये पता ही रहेगा, जैसे कि हमने रिसेंट अपडेट्स आपको प्रोवाइड किए, पाई का खुद का यहाँ पर ओरिजिनल ब्लॉकचेन है और ब्लॉकचेन को डेवलप करना, ब्लॉकचेन सिस्टम को यहाँ पर मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल की बात होती है, कोई भी आसान चीज़ नहीं है, जो कि सक्सेसफुली पाई कोर टीम की तरफ से ये सारी चीज़ों को कंडक्ट किया जा रहा है। और ब्लॉकचेन फॉर्म करने में काफ़ी सारे नोड्स यहाँ पर वर्ल्ड वाइड हेल्प कर रहे हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं आपके स्क्रीन के ऊपर। ये Mainnet के मैट्रिक्स से कुछ Mainnet के मैट्रिक्स की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर अच्छी बात यह है कि टोटल माइग्रेटेड माइनिंग रिवॉर्ड्स यहाँ पर कम है जितना टोटल सप्लाई हंड्रेड बिलियन का। और यहाँ पर आप अगर देखेंगे तो सिर्फ वन पॉइंट वन बिलियन यहाँ पर कॉइन्स अभी तक माइग्रेट किए गए हैं। टोटल सप्लाई में से हंड्रेड बिलियन में से कितने, सिर्फ वन पॉइंट वन बिलियन। सो काफ़ी ज़्यादा कम है। ये जितना ज़्यादा कम रहेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा पाई की वैल्यू को बिल्ड करने के लिए, क्योंकि सर्कुलेटिंग सप्लाई के अंदर इतने ही कॉइन रहेंगे और एग्जिस्टेंस में भी इतने ही रहेंगे, तो लोगों के अंदर जितने कम कॉइन सर्कुलेट होते जाएंगे उतनी अगर डिमांड बढ़ती है उसके हिसाब से इसकी प्राइस भी तेज़ी से बढ़ेगी। और currently lock rewards, mining rewards की बात करेंगे तो ये वन बिलियन कंप्लीट होने में अभी आ चुका है। ये जितना ज़्यादा लॉक रहेंगे उतना ज़्यादा बेनिफिशियल होगा वैल्यू को बिल्ड करने के लिए। सो समझ गए आप लोग एक क्या है, यहाँ पर माइग्रेटेड माइनिंग रिवॉर्ड्स जितना कम रहेंगे और ब्लॉक रिवॉर्ड जितना ज़्यादा रहेंगे उतना बेनिफिशियल रहेगा पाई की वैल्यू को गेन करने में के लिए। सो, आप लोग देख सकते हैं सारी चीज़ों को आप लोग यहाँ पर ट्रैक कर सकते हैं। ब्लॉकचेन के ऊपर ऑलरेडी हमने अपडेट्स आपको प्रोवाइड कर दिए। सो ब्लॉकचेन क्यों इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों Cryptocurrency टेक्नोलॉजी के अंदर? एक मीडियम के आ, मतलब एक आ, जो यहाँ पर ऑथोरिटी मैगजीन की तरफ से यहाँ पर पाई के फाउंडर जो है doctor Nicolas Kokkalis and Chengdiao Fan, इनका भी इंटरव्यू लिया गया, जिसके अंदर कई सारे ब्लॉकचेन के ऊपर उनको क्वेश्चंस पूछे गए, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर can you tell a story of how you get involve blockchain and the cryptocurrency industry. So सारे क्वेश्चंस को और इनके आंसर्स को आप लोग यहाँ पर इजीली रीड कर सकते हैं। अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा, जहाँ पर हम यूट्यूब से पहले सिग्नल्स आपको प्रोवाइड करते रहते हैं, जिसके बेसिस पे भी आपको यहाँ पर सारी प्रोसेस कंप्लीट करने में हेल्प हो जाती है। दस हज़ार से ज़्यादा अराउंड दोस्त लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं। अगर आप भी इंटरेस्टेड रहते हैं अपडेट्स को गेन करने में आप भी जुड़ सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं what are the three things that most excite you about the blockchain industry general wise. So Chengdiao Fan और निकोलस कोकलिस ने सारे आंसर्स यहाँ पर आ, किए हैं, जिनको आप लोग रीड आउट कर सकते हैं। सो आपको कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर होने में हेल्प हो जाएगी। तो ब्लॉकचेन होना इंपॉर्टेंट दोस्तों इसलिए होता है किसी भी Cryptocurrency के लिए ब्लॉकचेन मतलब सारे के सारे जितने भी यहाँ पर अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कॉइन मार्केट कैप वेबसाइट के ऊपर ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड Cryptocurrencies अवेलेबल है, पर ये सारे Cryptocurrencies का खुद का ब्लॉकचेन नहीं है। इनमें से कुछ ही ऐसे रेप्यूटेड Cryptocurrency है जैसे कि बिटकॉइन हो गया, इथेरियम हो गया, उसके बाद बी एन बी बिनांस का स्मार्ट चेन है, सोलाना सोलाना का ब्लॉकचेन है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे से वर्क करता है। फिफ्टी के टी पी एस इसका है सोलाना का, फिफ्टी थाउजेंड ट्रांजेक्शन्स पर सेकेंड, बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छी यहाँ पर सोलाना की ब्लॉकचेन परफॉर्म करती है। उसके बाद पोल्का डॉट है, पॉलीगॉन मैटिक का ब्लॉकचेन है। सो ये सारे जितने भी टॉप टॉप Cryptocurrencies है इनके पास खुद का ओन ब्लॉकचेन है और इसके बेसिस पे इतने सारे जो ये कॉइन्स है ये फॉर्म हुए हैं। सो, ऐसा ज़रूरी नहीं कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के अंदर कि हर एक ब्लॉकचेन के पास उतने सारे फीचर्स होना ज़रूरी चाहिए, जिसके अगर बिटकॉइन के पास बिटकॉइन के ब्लॉकचेन के पास ये फीचर है तो इसके पास भी ये फीचर होना ज़रूरी है, सोलाना के पास ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि कौन सा ब्लॉकचेन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिवली वर्क करता है, यानी कि लाइटनिंग स्पीड ट्रांजेक्शन सर्विस आपको देता है। और टीपीएस की बात करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजेक्शन हम लोग पर सेकेंड अगर कर पाते तो वो ब्लॉकचेन सक्सेसफुल बनता है। और फीस यहाँ पर बहुत ज़्यादा निग्लिजिबल जो ब्लॉकचेन लेगा वो बेहतरीन तरीके से यहाँ पर परफॉर्म करेगा, क्योंकि लोग उसका यूज़ ज़्यादा करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छे फीचर सर्विसेज जो ब्लॉकचेन प्रोवाइड करेगा उसके बेसिस पे उसकी वैल्यू, कॉइन की वैल्यू यहाँ पर बढ़ती जाएगी। तो ये जो कॉन्सेप्ट है same as it is Pi का खुद का ब्लॉकचेन है, नेटिव ब्लॉकचेन, जिसके बेसिस पे Pi Coin रन हो रहा है। और आने वाले समय में जैसे कि बिनांस की स्मार्ट चेन के ऊपर आपको बहुत सारे मीम कॉइन्स भी देखने को मिलते हैं, कुछ यूटिलिटी टोकन्स भी देखने को मिलते हैं, या तो सोलाना की ब्लॉकचेन के ऊपर सेम एज इट इज ऐसे भी पाई के ब्लॉकचेन के ऊपर और भी अदर Cryptocurrencies फॉर्म होते हुए देखने को आपको मिलने वाली। दोस्तों वीडियो बहुत लंबा होने वाला है, बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको इस पूरे वीडियो के अंदर मिलने वाली है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके स्टडी एंड रिसर्च करने के लिए। सो इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, क्योंकि अवेयरनेस क्रिएट करने में आपकी तरफ से भी हेल्प होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सपोर्ट भी आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। पाई ब्रिज के ऊपर दोस्तों अभी हमने क्लिक कर दिया है, CRVN कैपिटल के बारे में आपको पता चल गया। पाई ब्रिज आप लोग आपके स्क्रीन के ऊपर सामने देख सकते हैं कितना ज़्यादा ज़बरदस्त इसको बिल्ड किया गया है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं पूरा ये मेटावर्स की तरह वर्क करेगा ऐसा हमें लग रहा है अभी, क्योंकि यहाँ पर मेटावर्स आपको तो पता ही रहेगा एक अलग वर्चुअल वर्ल्ड होता है जिसके अंदर आप लोग सारी चीज़ों को यहाँ पर सारी मतलब एक अलग एक नेक्स्ट लेवल के लाइफ को यहाँ पर लिव कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग रियल लाइफ अलग है और मेटावर्स की वर्चुअल लाइफ आपके लिए अलग होने वाली है। सो, ये पाई ब्रिज के रियल यूज केसेस मार्केट के अंदर क्या है और क्या इसकी यूटिलिटीज है तो आप लोग आपकी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। Pi Bridge is a decentralised all in one financial application platform with multi chain cross chain A M M farming lending fund raising platform launch pad prediction N F T and more. यानी कि नेक्स्ट लेवल, जैसे कि वेब थ्री आपको पता ही रहेगा इंटरनेट का नेक्स्ट फेज है, इसके बेसिस पे इसके चलते ये सारी चीज़ों को यहाँ पर डेवलप किया गया है। बट इसके बारे में अभी भी इंफॉर्मेशन कुछ हम प्रोवाइड करना यहाँ पर अवॉइड इसलिए करेंगे क्योंकि पाई कोर टीम की तरफ से कोई भी यहाँ पर ऑफिशियल Update इसके बारे में नहीं है। सो कोई भी दोस्त लोग एंटर करने से पहले अपना खुद का रिसर्च ऑन स्टडी करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। और हम तो यही आपको सजेस्ट करेंगे कि अभी के समय पर इससे अगर दूरी रहेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि सिर्फ आप लोग यहाँ पर इंफॉर्मेशन के लिए यहाँ पर सारी चीज़ों को पढ़ सकते हैं, गेन कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगता है उसके बारे में आप लोग स्टडी कर सकते हैं। सो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोग आपके ओन रिसर्च के लिए, खुद के स्टडी के लिए यहाँ पर प्रेफर कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी ये जो CRVN कैपिटल है या अभी ये जो पाई ब्रिज है इसको हेल्प करेंगे आगे लेके जाने में, ग्रोथ करने में। सो, क्या होगा, ये अगर इसको हेल्प करेंगे पाई ब्रिज को आगे लेके जाने में तो पाई ब्रिज यहाँ पर लोगों के अंदर फेमस होता जाएगा। Utilities, real use cases, services को लोग अगर यूज़ करना स्टार्ट कर देंगे इसके, सो कहीं ना कहीं इसका कनेक्शन पाई के कोर कॉइन से है, नेटिव टोकन से है, जो कि है Pi Coin. सो यहाँ पर क्या होगा, जैसे कि इसके अंदर ग्रोथ हमें देखने को मिलेंगी, लोग यहाँ पर रियल यूज़ केसेस को यूज़ करना, इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर देंगे, गेम वगैरह प्ले करेंगे, ब्लॉकचेन्स को इंटीग्रेट होगी। जैसे कि यहाँ पर इस पाई ब्रिज के अंदर ही कहा है, इनके कुछ यहाँ पर मिशन है, विजन है, जैसे कि रोड मैप के अंदर हम आपको शॉर्टली यहाँ पर एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बॉटम में इन्होंने बताया है, आप लोग देख सकते हैं। क्वार्टर थ्री के अंदर रिसर्च प्राइवेट सेल, यस जैसे कि हमने कहा कंप्लीटिंग वाइट पेपर, यहाँ पर वाइट पेपर कंप्लीट किया जाएगा। क्वार्टर फोर के अंदर कम्युनिटी बिल्डिंग आईडीओ लॉन्च किया जाएगा, लॉन्चिंग ब्रिज फार्मिंग स्टेकिंग यहाँ पर पुल लॉन्च किए जाएंगे। Six month one quarter one twenty twenty three के अंदर Polygon and Cosmos connection, new features, multi chain and cross chain A M M, e commerce fund raising, मतलब बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर कंडक्ट हो रही है आने वाले समय में रोड मैप के थ्रू। अगर रोड मैप के बेसिस पे ये सारी चीज़ें अगर रन होती हैं सो ऑब्वियसली प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा फेमस हो जाएगा। प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा फेमस होता है तो इसका बेनिफिट होगा सिर्फ और सिर्फ Pi Coin के यूजर्स को। सो बहुत बड़ी वैल्यू अगर आप लोग चाहते हैं Pi Coin से, जैसे कि कंसेंसस के अंदर जो प्राइस यहाँ पर निकल के आया three one four five nine nine something, right.
डॉलर में बात कर रहे हैं। सो डॉलर में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं सिर्फ थ्री वन फोर, सिर्फ three hundred and one four dollar. अगर ये प्राइस बनती है आईएनआर में इसको कन्वर्ट करेंगे तो पच्चीस थाउजेंड के आसपास, पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास। सो क्या ये पॉसिबल है? हमें तो लगता है ये सारी यूटिलिटीज़ अगर फेमस होना स्टार्ट हो जाती है तो कुछ भी चीज़ें यहाँ पर Crypto के अंदर संभव है। क्योंकि अगर हम देखेंगे इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात करेंगे, माइग्रेशन के अंदर सिर्फ इतने कॉइन्स चल रहे हैं जो कि एग्जिस्टेंस में रहेंगे वन बिलियन से ज़्यादा। और in comparison of other cryptos अगर आप देखेंगे तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक सप्लाई हम आपको चेकआउट कर देते हैं, x R x R P Ripple का सप्लाई एक बार देख लेते हैं। सो आपको यहाँ पर क्लियर हो जाएगा रिपल का सप्लाई कितना है और हमारे Pi Coin का यहाँ पर माइग्रेशन का सप्लाई कितना है। सो अगर आप बात करेंगे रिपल के सप्लाई की तो टोटल सप्लाई है दोस्तों ninety nine billion, ninety nine billion. और हमारे Pi Coin अभी तक माइग्रेट कितने हुए मार्केट के अंदर? सिर्फ वन बिलियन। सो आप लोग यहाँ पर ही समझ सकते हैं। और इसका 99 बिलियन सप्लाई होने के बाद भी वैल्यू कितनी चल रही है? Rupees forty. So one billion के सप्लाई अगर रहता है तो आप लोग समझ सकते हैं कितनी ज़्यादा इसकी वैल्यू बनने वाली है। सो ये चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर हो गई रहेगी। ज़्यादा वैल्यू को एक्सपेक्ट नहीं करेंगे जो कि कंसर्न्स के अंदर कंडक्ट हुआ है, बट एक्सपेक्ट कर सकते हैं three one four dollar. Yes बिल्कुल। So C R N capital and Pi bridge के बारे में दोस्तों जानकारी हमने यहाँ पर आपको प्रोवाइड कर दी। आपके क्या ओपिनियन व्यू पॉइंट से प्राइस को लेकर यहाँ पर अगर ये प्रोजेक्ट्स आगे बढ़ते हैं सो क्या पाई के प्राइस में हमें इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, पाई का पाई के प्राइस को इसका बेनिफिट होगा, पाई के यूजर्स को होगा कि नहीं। सो ये सारी चीज़ें आप लोग मेंशन कर सकते हैं। अगर इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, आपके टीम मेंबर्स के साथ शेयर करना मत भूलना ताकि उनको भी कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाए कि कैसे इसकी वैल्यू बढ़ने वाली, कैसे इसकी प्राइस मिलेगी, कैसे हम लोग विड्रॉल कर पाएंगे, तो वो लोग भी इंटरेस्टिंगली माइनिंग करेंगे तो आपको भी उनकी तरफ से यहाँ पर बेनिफिट मिलते रहेंगे। सो यस, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Update के साथ। Till then good bye and take care.